स्वागत है आपके अपने ही चैनल Five Stocks में। देख लेते हैं कल मार्केट कैसा रहेगा, कौन-कौन से stocks मूव कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमारा Telegram ग्रुप का लिंक दिया गया है, जिसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें intraday अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड किए जाते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं NIFTY50 का। आप देख सकते हैं यहाँ पे ओपनिंग है अपने लेवल पे ही, इसके ऊपर ये अपना टारगेट था क्योंकि ये बाई लेवल ये दिया गया था और गैप अप ओपनिंग हुआ अपने टारगेट के लेवल पे। फिर यहाँ से रिजेक्शन आया नीचे से, फिर ये बाई साइड एक्टिवेट हुआ और यहाँ से देख सकते हैं लगभग यहाँ से हम चेक करें तो लगभग 150 पॉइंट्स के नियर अबाउट NIFTY50 ट्रेवल किया है आसानी से। ये देख सकते हैं 136 पॉइंट। अब आगे इसमें क्या प्लानिंग होगा nifty में, तो ऑल टाइम हाई लग गया है एक और नया, आप देख सकते हैं। सबसे पहले हम इसे रिमूव कर लेते हैं और जो अपना ऑल टाइम हाई है इसको हम मार्क कर लेंगे और आज का लो हो गया ये। अगर मान लीजिए कल भी मार्केट गैप अप ओपन हो और इस लेवल के ऊपर सस्टेन करे 15 मिनट, देन हम एक और नए हाई के लिए इसमें ट्रैवल कर, कर सकते हैं। ऊपर का टारगेट तो कुछ अभी पॉसिबल नहीं है क्योंकि कल मार्केट जैसे ओपन होगा उसके हिसाब से इसमें ट्रेड प्रोवाइड किए जाएंगे जो कि Telegram ग्रुप में दिए जाएंगे। आप ज़रूर Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। अब मार्क कर लेते हैं 0.5 वाला एरिया जो अपना है और लगभग ये एरिया हम ट्रैक करेंगे और अगर इस रेंज में फ्लैट ओपन होता है और इस रेंज के ऊपर निकलता है देन हम कॉल साइड प्लान कर सकते हैं। और अगर इस रेंज में फ्लैट ओपन होके अगर ये बॉक्स नीचे ब्रेक करता है देन हम यहीं पे सेल साइड प्लान कर सकते हैं और ये जो आज का लो है इसके रिगार्डिंग हम टारगेट कंसिडर कर सकते हैं इस लेवल तक। अगर गैप डाउन ओपनिंग हो गया और इस लेवल के आसपास ओपनिंग हो गया फिर हम इस लेवल को नोट डाउन करेंगे और इसके नीचे अगर निकलता है देन हम सेल साइड प्लान करेंगे और लगभग ये लो कंसीडर कर सकते हैं। अगर यहाँ पे मार्केट ओपन होके इस रेंज को ब्रेक डाउन दे देन हम सेल साइड प्लान कर सकते हैं। बात कर लेते हैं BankNifty का। BankNifty में क्या हुआ देख सकते हैं, अपने लेवल पे ही ओपन हुआ और 0.5 का जो एरिया था यहाँ से रिजेक्शन आया और यहाँ से BankNifty बाउंस बैक कर गया। नेक्स्ट फोर्थ कैंडल में यहाँ पे अपने लेवल पे एग्जीक्यूट हुआ और अच्छे खासे टारगेट दे के गए हैं nifty बैंक के अंदर, आप देख सकते हैं। इसे भी हम रिमूव कर सकते हैं और इसमें क्या प्लानिंग होगा आप ट्रैक डाउन कर सकते हैं। ये हो गया आज का हाई लो।
अगर मान लीजिए इस रेंज में मार्केट फिर फ्लैट ओपन होता है और सैंतालीस आठ सौ पचहत्तर के ऊपर निकलता है, देन हम कॉल साइड प्लान कर सकते हैं और टारगेट लगभग अड़तालीस हज़ार के राउंड लेवल तक ट्रैवल करने का मौका कल मिल सकता है। सेल साइड का प्लान होगा अगर ये इसी रेंज में ओपन होता है और इस बॉक्स को नीचे ब्रेक करता है, देन हम सेल साइड प्लान कर सकते हैं और टारगेट ये लो कंसीडर कर सकते हैं अगर ये फ्लैट ओपन होके नीचे साइड ब्रेकडाउन देता है तब, या फिर इसमें भी गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिल जाए और इस लेवल को एग्जीक्यूट करे, देन हम इसके नीचे ही सेल साइड का प्लान करेंगे। बात कर लेते हैं कल जो दो intraday stocks दिए गए थे आज मार्केट में कैसे परफॉर्म किए। फर्स्ट दिया गया था विप्रो, जिसका आज रिजल्ट भी आने वाला है और आईटी सेक्टर काफ़ी बुलिशनेस के साथ आज दिखा मार्केट में। ये देख सकते हैं ये बाई लेवल था लेकिन ये काफ़ी गैप अप ओपन हुआ। आई होप यहाँ से भी जिसने बाई साइड प्लान किए होंगे अच्छे खासे पॉइंट मिले होंगे उनको विप्रो के अंदर। सेकंड दिया गया था एक्सिस बैंक, इसका बाई लेवल था ग्यारह सौ सत्ताईस, लेकिन ये यहाँ पे लेवल पे ही ओपन हुआ और एक रेंज में ही कंसोलिडेट किया। लास्ट के टाइम में सेल साइड एक्टिव हुआ लेकिन इसको इग्नोर किया गया आज। जिसने भी यहाँ पे भी अगर प्लान किए होंगे तो ज़्यादा तो नहीं लेकिन दो चार पॉइंट आसानी से उसको मिले होंगे। बात कर लेते हैं कल के लिए दो intraday stocks. कल के लिए फर्स्ट रहेगा स्टेट बैंक, इसमें हम छह सौ सैंतीस के ऊपर बाई प्लानिंग करेंगे, जिसका एसएल छह सौ तैंतीस का बना के चलेंगे और टारगेट छह सौ बयालीस तक हम इसमें ट्रैवल कर सकते हैं। सेल साइड का प्लान होगा जब छह सौ बत्तीस के नीचे ये स्टॉक्स निकलता है, इसका एसएल छह सौ छत्तीस का बना के चलेंगे और टारगेट छह सौ पच्चीस तक हम इसमें ट्रैवल कर सकते हैं। सेकंड पिक होगा कल के लिए H D F C life insurance, इसमें हम छह सौ चालीस के ऊपर बाई प्लानिंग करेंगे, जिसका एसएल छह सौ पैंतीस का बना के चलेंगे और टारगेट छह सौ अड़तालीस तक हम इसमें ट्रैवल कर सकते हैं। सेल करेंगे अगर ये छह सौ चौंतीस के नीचे निकलता है, इसका एसएल छह सौ उनतालीस का बना के चलेंगे और टारगेट छह सौ पच्चीस तक हम इसमें ट्रैवल कर सकते हैं। Thank you.